बारिश के मौसम में समोसे पकौड़े तो आप बहुत खाए होंगे। क्या आपने कभी ये रेसिपी खाया है जो अक्सर बारिश में बनती है और साथ में ये वाला साग जो कि बारिश में ही मिलता है? तो बहुत ही शानदार रेसिपी है और बहुत ही यमी झारखंड का ये फ़ेमस रेसिपी है, वहाँ पे सबको बहुत पसंद आता है और यकीन मानिए जिस दिन आप ट्राई करेंगे आपकी भी ये फेवरेट रेसिपी हो जाएगी। दही के साथ ये बनने वाला चावल जिसका नाम है महेर और उसी के साथ खाने वाला ये साग जो अक्सर बारिश में ही मिलता है। तो इसी की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये है साग जिसकी मैं आज रेसिपी बनाने वाली हूँ। हमारे यहाँ इसे करमेल कहते हैं, आपके यहाँ क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। तो ये साग जो मार्केट में बारिश के सीज़न में आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा। मैं इसकी पहचान के लिए आपको सिंगल सिंगल इसके एक एक मतलब एक एक प्लांट को दिखा रही हूँ। तो ये इस तरह से इसकी पत्तियाँ होती हैं और ये बहुत ही खाने में टेस्टी और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो ये साग मैंने यहाँ पे लिया है आधा केजी मतलब कि 500 ग्राम। और इसे सबसे पहले आप मार्केट से लाके अच्छे से इसे छाँट के, क्योंकि इसमें बहुत सारी ख़राब पत्तियाँ होती हैं। ये देखिए इस तरह से पीली पीली या फिर ख़राब हुई पत्तियाँ, इन्हें आप निकाल के साफ़ कर लीजिए और जो मोटी मोटी डंडियाँ होंगी उसे हटा हटा दीजिए और जो सॉफ्ट डंडियाँ हों आप उसे यूज़ करिए। तो इस तरह के शेप में इसकी पत्तियाँ होती हैं और यकीन मानिए खाने में आपको बाकी सारी साग से, सारे हरे पत्ते वाले वेजिटेबल से ये ज़्यादा टेस्टी लगेगा और बहुत हेल्दी भी होता है। तो इसे साग को धो के आपको बारीक चॉप कर लेना है। साथ में तैयारी में यहाँ पे मैंने दो प्याज, एक एक पूरा लहसुन और तीन से चार हरी मिर्च बारीक काट लिया। ये देखिए साग को मैंने साफ़ कर दिया। उसमें से जो भी ख़राब पार्ट था मैंने निकाल दिया और इसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है। बहुत ही अच्छे से धो लिया है मैंने इसको। तो फिर अब आगे मैं आपको दिखाती हूँ जो हमें महेर बनाना है मतलब कि जो दही वाला चावल, उसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी से ज़्यादा, आप समझ सकते हैं यहाँ पे 700 ग्राम दूध में मैंने दही का जामन डाला था। आप देख सकते हैं दही बहुत ही पतला जमा है। कभी-कभी होता है दही बहुत ही पतला जमता है मौसम की वजह से या फिर दूध में पानी की मिलावट की वजह से, मैं नहीं कह सकती। तो पतले दही का ही ये रेसिपी बनेगा। पहले आप दही को बहुत ही अच्छे से फेंट लीजिए। तो यहाँ पे दही इतनी पतली है कि मुझे एक्स्ट्रा ऊपर से इसमें पानी ज़्यादा नहीं मिलाना पड़ेगा। नहीं, अगर दही बहुत ही गाढ़ी होती को तो आप उसमें ग्लास भर का पानी मिला सकते हैं। तो यहाँ पे हल्का सा पानी मैंने डाला है क्योंकि ऑलरेडी बहुत पतली दही है। आप यहाँ पे ले लीजिए दो से तीन हरी मिर्च और एक पूरा लहसुन जो मैंने दिखाया था उसे मिक्सर में अच्छे से पीस के इसी में मिला दीजिए। तो यहाँ पे हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट मैंने मिलाया, साथ में हल्दी पाउडर। तो एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है मैंने और यहीं पे हल्दी पाउडर डालने के बाद मैं इसे अच्छे से फेंट लेती हूँ। तो क्या-क्या मैंने डाला है?
लहसुन मिर्ची का पेस्ट और हल्दी पाउडर। बस इसे अच्छी तरह से इसे चला लेंगे और अब मैं इसे चढ़ाऊँगी गैस पे। तो इसके लिए गैस का फ्लेम ऑन करना है और मीडियम फ्लेम पे आपको इसे चढ़ा देना है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आप थोड़ी देर के लिए भी इसे छोड़ेंगे नहीं नहीं तो ये दही फट जाएगी और बिखरा बिखरा सा ये दही हो जाएगा। तो पूरे टाइम जब तक इसमें उबाल ना आ जाए, आपको इस तरह से इसे चलाते रहना है। तो ये देखिए जैसे जैसे गर्म होगा और खौलने लगेगा तो दही में जो हल्दी का कलर है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से ये गर्म हो चुका है और खौलने भी लगा है। तो मैंने यहाँ पे एक कप चावल, लगभग यहाँ पे मैंने लिया हुआ है डेढ़ सौ ग्राम, डेढ़ से दो सौ ग्राम आप चावल ले सकते हैं इतने दही के लिए। तो एक कप चावल भर के लिया है मैंने और अब मैं इसमें डाल दूँगी चावल। चावल को आप पहले ही भिगो के रखिएगा ताकि अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है चावल और गैस का फ्लेम थोड़ी देर के लिए मैं कर दूँगी हाई क्योंकि ये अच्छे से पकना शुरू हो जाए। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि इसमें उबाल आना शुरू हो जाएगा और जब उबाल आना शुरू हो जाए तब आप गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखिएगा जब तक कि चावल बहुत ही अच्छे से पक ना जाए। तो ये देखिए यहाँ पे हल्का हल्का उबाल आना शुरू हो गया है। उबाल आने लगे तब आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है और साथ में हींग बहुत ज़रूरी है तो दो से तीन चुटकी हींग ज़रूर डालिएगा। फिर उसके बाद आप इसे फिर से चलाइए और गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर दीजिए ताकि इसमें उबाल आना शुरू हो जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये उबाल आना शुरू हो गया है और इसे हम अब लो फ्लेम पे छोड़ देंगे ताकि चावल अच्छे से पकता रहे। दूसरी तरफ़ हम बनाएँगे जो हमें साग बनाना है उसे। तो ये देखिए साग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर चढ़ाया हुआ है और इसमें डाला है दो बड़े चम्मच तेल। कुकिंग ऑयल जो भी आप यूज़ करते हो, मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। तेल बहुत अच्छे से गर्म हो जाए, फिर उसमें मैंने डाला हुआ है जीरा। जीरा को अच्छे से चटकने दीजिए पहले। जीरा भी जब चटकने लगे, फिर आप इसमें मिलाइए जो कटे हुए लहसुन और मिर्ची मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, साग के साथ मैंने जो तैयारी करी थी, वो लहसुन मिर्च डाल के इसे लाल होने दीजिए। कुकर के अलावा आप कढ़ाई में भी ये साग बहुत ही अच्छे से बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कुकर यूज़ किया है, बस ध्यान रखिएगा मोटे पेंदे का हो ताकि साग जले ना। फिर इसमें प्याज जो मैंने कटा हुआ प्याज रखा था इसमें डालने के लिए, वो प्याज डाल के आपको थोड़ी देर तक भूनना है जब तक कि प्याज लाल ना हो जाए। तो ये देखिए मीडियम लो पे आप प्याज को भूनिए और बीच बीच में ध्यान रखिए कि हमने महर एक तरफ़ चढ़ाया हुआ है तो उसे आप चलाते रहिए। ये देखिए तो ये चावल अंदर से पकना शुरू हो गया है, लेकिन पका नहीं है अभी। तो लो फ्लेम पे आपको इसे पकाने में सात से आठ मिनट लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे चावल अभी पूरा अच्छे से पका नहीं है तो हम इसे छोड़ देंगे। जब तक ये हमारा साग तैयार होगा उससे पहले ये बन के रेडी हो जाएगा। तो इधर इस, इसे मैं लो फ्लेम पे छोड़ देती हूँ ताकि बहुत ही अच्छे से ये खौलता रहे। हाई फ्लेम नहीं करेंगे, नहीं तो उबल के ये बाहर भी गिर सकता है। दूसरी तरफ़ आप देख सकते हैं प्याज बहुत ही अच्छे से पिंक हो गया है। जब इस तरह से प्याज का रंग चेंज हो जाए तो आप इसमें डालिए कटा हुआ साग। तो छोटे बर्तन में जब भी आप साग बनाएँ तो उसे आधा डालने के बाद ही पलट दें ताकि वो धीरे से कम हो जाए, क्योंकि साग जैसे ही गर्म बर्तन में जाता है वो गलना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने कुकर छोटा यूज़ किया है, इसके लिए मैं अच्छे से इसे पलट लूँगी, फिर बाकी के साग भी इसमें डाल के अच्छे से मिला लूँगी। बस दो ही मिनट में ये साग बिल्कुल आधा हो जाएगा गल के। तो ये देखिए यहाँ पे बहुत ही अच्छे से साग कम हो गया है और भुनना शुरू हो गया है। यहाँ पे भी फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे क्योंकि हमें साग को पकाना है, बहुत ज़्यादा इसे मतलब भूंजना नहीं है। तो यहाँ मैंने दो चम्मच पानी भी डाला था ताकि बहुत ही अच्छे से साग गले और अच्छा अच्छा उसका सॉफ्टनेस उसमें आए। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिला लीजिए और फिर इसे थोड़ी देर तक चलाकर मतलब एक से डेढ़ मिनट तक आप इसे भून के फिर इसमें लगा दीजिए कुकर की सीटी। आप चाहे तो ये साग कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनेगा, काफ़ी कुरकुरा बनेगा। लेकिन मैं यहाँ पे कुकर में बना रही हूँ क्योंकि मुझे गला हुआ सॉफ्ट साग पसंद है। तो ये देखिए यहाँ पे चावल के दाने बहुत ही अच्छे से पक गए हैं, मतलब ऑलमोस्ट ये हो चुका है और अभी आपको पतला दिख रहा होगा, लेकिन ये अभी थोड़ी देर में ये अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। तो ये बन चुका है और इधर कुकर में जब एक सीटी आ जाए तो कुकर को भी आपको बंद कर देना होगा। तो ये देखिए यहाँ पे प्रेशर आ चुका है और थोड़ी देर में इसमें एक सीटी आ गई। फिर मैं यहाँ पे कुकर का जो फ्लेम है उसे ऑफ़ कर दिया है और फिर से कुकर का ढक्कन खोल के देखती हूँ। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से गल चुका है साग, मतलब साग भी अब लगभग लगभग रेडी हो चुका है। तो ये देखिए प्याज के साथ साग कितना बढ़िया गल गया है। बस थोड़ी देर तक हम इसके पानी को सुखाएँगे। ढक्कन खोल के एक से डेढ़ मिनट तक भुनने के बाद आप देखेंगे कि पानी बहुत ही अच्छे से सूख गया है और ये साग बिल्कुल रेडी हो चुका है खाने के लिए। इसकी गैस के फ्लेम को भी अब हम बंद कर देंगे और इस कुकर से निकाल लेंगे इसे बाहर। तो ये साग बन गया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए महर जो कि थोड़ा सा इसका टेम्परेचर डाउन होने के बाद बहुत ही अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब टाइम है इसमें तड़का लगाने का। उसके लिए आपको एक पैन में रखना है दो चम्मच देसी घी और उसे काफ़ी अच्छे से गर्म करना है।
घी में हम डाल देंगे लगभग आधा छोटा चम्मच मेथी के दाना। मेथी के दाने से आप इसमें तड़का लगाइए जो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और इसमें थोड़ा सा कटा हुआ लहसुन, थोड़ा सा कटा हुआ हरी मिर्च, दो तीन खड़ी लाल मिर्च और एक से डेढ़ मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता लिया हुआ है, जिससे कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ में मैंने डाला है कलर के लिए देगी मिर्च आधा छोटा चम्मच। तो इन सबको हम अच्छे से जला के उसे ऊपर से इस तरह से तड़का लगा देंगे और तड़का लगाने के बाद इस तरह से मिक्स कर देंगे। गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा घी आप बचा के रख सकते हैं। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ चावल के फूल, जिसे आप, आपके यहाँ पता क्या बोलते हैं, मेरे चैनल पे इसकी रेसिपी है। ये एक तरह से फ्राइम्स है जो घर का बना हुआ है और वो भी चावल के आटे का। तो इसकी रेसिपी है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। और ये वाले फ्राइम्स जो घर के बने होते हैं बहुत ही यम्मी होते हैं और बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना भी। इसके साथ, इस रेसिपी के साथ, मेहर के साथ ये लोग काफ़ी पसंद करते हैं। तो मैं यहाँ पे वही तल रही हूँ। तो ये तल चुकी हूँ मैं फ्राइम्स और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे सर्व कर रही हूँ मेहर को इन फ्राइम्स और साग के साथ। तो यहाँ पे मैं रेडी हो चुका है और ये रहा फ्राइम्स और बना हुआ साग जो बहुत ही यम्मी है। जब भी आप मेहर सर्व करें थोड़ा सा देसी घी इसमें डाल दें, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो ये इस तरह से मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है मेहर, साथ में चावल के फूल और करमेल का साग। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपने इसे ट्राई किया कि नहीं।